यह हमारा कुछ बिजनस के वेरी शॉर्ट कोशन आंसर है जो कि वन वर्ड टाइप में पूछा जाते हैं तो सब सब पहले में सब यह हमारे फॉर्स चैप्टर से रिलेटे लिए है जिसमें संयुक्त पुण जी कंपनी क्या है यह सब क्या है वो सब पहले कोशन मेरा यह है कि स जयुक्त पुण्जी कंपनी संचालक मंदल का चरन कौन करता है तो वह है अंशधार्ट सेकेंड है उस लगुई काई का नाम बताईए जिने एक कंपनी की पुण्जी विवाजित होती है अंशष का अंसर ठर्ड है एक कंपनी के निर्मान के चरनों के नाम बताएं आंत्रिक प्रवंदन का सिंधान नाम प्रलेख का नाम बताएं तो है पार्षद अंतनियम फिफ्थ है कौन सा प्रलेख कंपनी के चार्टर के रूप में जाना जाता है तो वह है पार्ष सीमा नियम सेकेंड हम सिक्स्त है हमारा उस लेखक का नाम बताएं जो कंपनी के अफिदान हेतु जन संधारन को आमंद्रिद करता है इसका अंसर है प्रविवन के सेबंथ है पार्ष फिल आयर स्मनियम का किंसे वक्याइध कंपणी की निर्गमन से पूर प्राप्ट करना होगा उसे ही नियुंतम अविदान कहते हैं कहते हैं या कहा जाता है 9. कौन से प्रामान पत्र को कम्पनी के जनम का प्रामान पत्र कहा जाता है ये है सम्मेरन का प्रामान पत्र के लिए एक नियंत्रन होता है कि वे कंपणी के अंशो या रिन पंत्रों के लिए अफिदना करें या कंपणी कमें निवेश करें इसका क्या नाम है तो यह है प्रवीरनान प्रवीरन क्या है नीजी ठी तो सारवजनी कमपनियों की दस्वा में पाहसद सिमा नियम के कितने हस्त हस्त तरचल करता अिवारे होते हैं तो एक सारवजनी सिमांठ कमपनिय की दस्वा में कम से कम 7 साथ हस्ताशर करता तथा नीजी समिन्त कंपनी की दशा में कम से कम दो हस्त करता होने चाहिए कोई कंपनी अस्तित्व में कव आती है इसके सम्मेलन की तिथी में 2015 है हमारा प्रहाट कंपनी की सम्मेलन की प्रधम सनचालय की कौन होते हैं आतर ग्ता वाल जıосác कम signing की अधिक्रिपिके प्रमान पत्र 15 है उस प्रलेख का नाम बता है जिसके द्वारा एक कंपनी एक विविन वैवधानिक संसा बनाती है सम्मेलन का प्रमान पत्र और 16 हमारा है सम्मेलन चरण के दौरान जमा किये गए कि जाने वाले प्रलेख प्रलेखों को नाम बता है समय चर्ण के दोरान जमा किये जाने वाले मुख्य प्रलेखन इस प्रकार हैं पर्षड सीमा नियम अधिक्रत पुंजी का विवरेंड संचालकों की सूची संचालकों की लिखित सहमती पंजी करिष तो कारियला का नाम है और हमारा यह लास्ट है वेडानिक भोशना